निम्न कथनों में से तीन वर्गमूल सत्रह के लिए कौन सा सत्य कथन है? प्रश्न को हल करने के लिए वीडियो को रोकें और हल करें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। आइए सबसे पहले मान लेते हैं कि तीन वर्गमूल सत्रह एक परिमेय संख्या है। अतः इसे हम निम्न प्रकार से लिखते हैं, जहां p व q सह अभाज्य यानी कि को प्राइम संख्याएं हैं तथा p और q में एक के अतिरिक्त कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड यानी कि कॉमन फैक्टर नहीं है। पुनः व्यवस्थित यानी कि रीअरेंज करने पर वर्गमूल सत्रह बराबर p बटा तीन q प्राप्त होता है। चूंकि आपको याद होगा कि परिमेय संख्याओं का विभाजन भी एक परिमेय संख्या ही होता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि चूंकि p और q परिमेय संख्याएं हैं तो दाएं पक्ष p बटा तीन q भी परिमेय संख्या है, इसलिए वर्गमूल सत्रह भी परिमेय संख्या होगी। क्या आप वर्गमूल सत्रह को p बटा q के रूप में लिख सकते हैं? जी नहीं, वर्गमूल सत्रह को p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता, अर्थात यह एक अपरिमेय संख्या है। यह विरोधाभास यानी कि कॉन्ट्रडिक्शन हमारी गलत कल्पना के कारण हुआ, क्योंकि हमने तीन वर्गमूल सत्रह एक परिमेय संख्या मानी थी, अतः तीन वर्गमूल सत्रह एक अपरिमेय संख्या होगी, इसलिए विकल्प दो सही उत्तर है। यदि आपने पहले विकल्प को चुना है तो ये अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि आपने पुनर्व्यवस्थित करने के बाद वर्गमूल सत्रह बराबर p बटा तीन q प्राप्त होने पर आपने निश्चित कर लिया कि दाएं पक्ष में p और q पूर्णांक हैं, तो p बटा तीन q एक परिमेय संख्या होगी, इसलिए दाएं पक्ष में वर्गमूल सत्रह भी परिमेय होगी। लेकिन आप भूल गए कि वर्गमूल सत्रह एक अपरिमेय संख्या है और कोई भी अपरिमेय संख्या किसी परिमेय संख्या के बराबर नहीं होगी, अतः जिसके कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि इस उदाहरण में दूसरा विकल्प क्यों सही है और पहला विकल्प क्यों गलत है।